हेलो एवरीवन, मुझे आशा है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज से हम आपका केमिस्ट्री शुरू करने वाले हैं। केमिस्ट्री की क्लासेस शुरू होने वाली है आज से। तो आज हम इसका जो Syllabus है, विषय सूची जो है, उसको डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या हमने केमिस्ट्री में पढ़ना है। ठीक, तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, बुक खरीद लीजिए। ठीक, केमिस्ट्री के दोनों पार्ट्स की बुक NCERT वाली ज़रूर खरीद लीजिए और उसके बाद अपनी केमिस्ट्री की कॉपी बना लीजिए। और फिर हम अब रेगुलर, अ, हर एक दो दिन में मैं आप लोगों को एक एक, अ, चैप्टर वाइज जो है टॉपिक वाइज डिस्कशन कराता रहूँगा। ठीक है, तो आज हम केवल ये देखने वाले हैं कि क्या हमारा Syllabus है। आप लोग अपनी कॉपी पेन उठा के नोट कर सकते हैं कि क्या-क्या Syllabus हमने पढ़ना है। ठीक है, तो केवल Syllabus डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला जो हमारा चैप्टर है कक्षा बारह में, वो आपका ठोस अवस्था है। और ठोस अवस्था के अंदर हमने क्या-क्या टॉपिक पढ़ने हैं तो ये देख लीजिए। ठोस अवस्था के सामान्य क्या लक्षण होते हैं ठोस अवस्था के, क्रिस्टलीय और अक्रिस्टलीय ठोस पढ़ेंगे। इन ठोसों में अंतर क्या होता है, क्या क्रिस्टलीय ठोस होते हैं, क्या अक्रिस्टलीय ठोस होते हैं। इसके अलावा क्रिस्टलीय ठोसों का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन हम इनका पढ़ेंगे क्रिस्टलीय ठोसों का। और क्रिस्टल जालक और एकक कोष्ठिका, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक इसमें है। क्रिस्टल जालक पढ़ेंगे, एकक कोष्ठिका पढ़ेंगे और उसके बाद एक एकक कोष्ठिका में अवयवी कणों की संख्या। तो आप लोग नोट जरूर कर लें इस Syllabus को। ठीक है, यदि आप लोगों के पास बुक है तो अच्छा है, बुक नहीं है तो नोट कर लीजिए और बुक ज़रूर मंगवा लें जल्दी से जल्दी। ठीक है, नेक्स्ट है निविड़ संकुलित संरचना इसके अंदर पढ़ेंगे, संकुलन क्षमता पढ़ेंगे, एकक कोष्ठिका बीमा संबंधी गणनाएँ पढ़ेंगे और ठोसों में अपूर्णताएं, विद्युतीय गुण क्या होते हैं ठोसों के, चुंबकीय गुण क्या होते हैं, तो सारी चीज़ें हम वहाँ पर डिस्कस करेंगे। दूसरा जो चैप्टर रहेगा वो आपका विलयन है। और विलयन में विलयन क्या होता है, विलयन के स्ट्रक्चर क्या होता है, विलयन के गुण क्या होते हैं, तो सारी चीज़ें, विलयन के प्रकार हो गया, विलयनों की सांद्रता को कैसे व्यक्त करते हैं ये सीखेंगे हम, विलेयता क्या होती है, इसके अलावा द्रवीय विलयनों का वाष्पदाब और इसके अलावा आदर्श और अनादर्श विलयन में अंतर और क्या ये होते हैं ये भी पढ़ेंगे। अणुसंख्य गुणधर्म और आणविक द्रव्यमान की गणना और असामान्य मोलर द्रव्यमान। ठीक है, तो ये दूसरी यूनिट से हमने, अ, ये टॉपिक डिस्कस करने हैं। ठीक है, नेक्स्ट वैद्युत रसायन। ठीक है, इसको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री हम बोलते हैं। इसमें हम हमें क्या पढ़ना है, वैद्युत रासायनिक सेल पढ़ना है, गैल्वेनी सेल पढ़ना है, नर्न्स्ट समीकरण पढ़नी है, वैद्युत अपघटनी विलयनों का चालकत्व पढ़ना है, वैद्युत अपघटनी सेल एवं विद्युत अपघटन और बैटरियां पढ़नी है।
ठीक है। तो ये तीसरा चैप्टर हो जाएगा हमारा, तीसरी यूनिट हो जाएगी और इसमें ईंधन सेल और संक्षारण भी दो टॉपिक और रह गया है, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट जो हमारा रहेगा वो रासायनिक बलगतिकी है, केमिकल काइनेटिक्स है। इसमें रासायनिक अभिक्रिया का वेग, ठीक है, वेग निर्धारण कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें हम सीखेंगे। वेग को कौन से कारक हैं जो केमिकल रिएक्शन के वेग को प्रभावित करते हैं, समाकलित वेग समीकरण पढ़ेंगे। इसके अलावा अभिक्रिया वेग की ताप पर निर्भरता, रासायनिक अभिक्रिया का संगठन का सिद्धांत भी इसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा है पृष्ठ रसायन, ठीक है। तो पृष्ठ रसायन हम नेक्स्ट इसमें डिस्कस करेंगे। इसको हम सरफेस केमिस्ट्री बोलते हैं। और जैसे कि मैं आप लोगों को कक्षा ग्यारह में मैंने थोड़ा बहुत आप लोगों को जानकारी दी भी थी कि क्या होता है पृष्ठ रसायन, ठीक है। तो उसको डिटेल में समझेंगे, यहाँ पर अधिशोषण समझेंगे, इसके अंतर्गत उत्प्रेरण को समझेंगे, कोलाइड्स को समझेंगे, कोलाइडों का वर्गीकरण समझेंगे, इमल्सन पायस समझेंगे और हमारे चारों ओर जो कोलाइड्स होते हैं उनको हम समझेंगे, ठीक है। कोलाइड्स क्या होते हैं, कोलाइड विलयन क्या होते हैं, इनके गुण क्या होते हैं, तो सारी चीज़ें हम सरफेस केमिस्ट्री में डिस्कस करने वाले हैं। चलिए नेक्स्ट जो हमारा चैप्टर रहेगा वो है तत्वों के निष्कर्षण के सिद्धांत एवं प्रक्रम। इसमें हम धातुओं की उपलब्धता पढ़ेंगे, अयस्कों का सांद्रण पढ़ेंगे, ठीक है। इसमें धातु, अधातु, ठीक है, धातुएं कैसे प्राप्त की जाती हैं, प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में होती हैं, कुछ धातुएं निष्कर्षण द्वारा प्राप्त करते हैं, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। सांद्रित अयस्कों से अशोधित धातुओं का निष्कर्षण समझेंगे, धातु कर्मिकी के उष्मागतिकी सिद्धांत पढ़ेंगे, धातु कर्म का वैद्युत रसायन सिद्धांत पढ़ेंगे, ऑक्सीकरण अपचयन समझेंगे, शोधन समझेंगे, एल्यूमिनियम, कॉपर, जिंक तथा लोहे के उपयोग क्या क्या होते हैं वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे चैप्टर चैप्टर नंबर सिक्स में या यूनिट नंबर सिक्स में। नेक्स्ट जो है हमारा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे पास पी ब्लॉक एलिमेंट्स, ठीक है। तो पी ब्लॉक तत्व जो है हम अब ट्वेल्थ में पढ़ने वाले हैं, ठीक। इलेवेंथ में मैंने आप लोगों को एस ब्लॉक के एलिमेंट्स बताए थे, ठीक है। तो एस ब्लॉक के एलिमेंट्स हमें पता है, तो इसमें हमें पी ब्लॉक के एलिमेंट्स पढ़ने हैं, ठीक है। इनको हम वर्ग फिफ्टीन के तत्व भी बोलते हैं। इसमें डाई नाइट्रोजन, ठीक है, नाइट्रोजन परिवार ये होता है पूरा, डाई नाइट्रोजन पढ़ेंगे। नाइट्रोजन से बनने वाले यौगिक अमोनिया हो गया, नाइट्रोजन के ऑक्साइड हो गए, नाइट्रिक एसिड हो गया। फास्फोरस के अपर रूप पढ़ेंगे, फॉस्फीन गैस पढ़ेंगे, ठीक है। फॉस्फीन क्या होता है, बहुत डेंजरस होती है फॉस्फीन, ठीक है, तो समझेंगे जब हम पढ़ेंगे ये चैप्टर्स, ठीक है। फास्फोरस के हैलाइड पढ़ेंगे, फास्फोरस के ऑक्सो अम्ल पढ़ेंगे और साथ में इसमें वर्ग सोलह के तत्व भी पढ़ेंगे। और वर्ग सोलह के तत्वों के अंतर्गत ये ऑक्सीजन के बारे में डाइऑक्सीजन, सामान्य ऑक्साइड, ओजोन को पढ़ेंगे। सल्फर के अपर रूप इसके अंदर पढ़ेंगे, सल्फर डाइऑक्साइड, सल्फर के ऑक्सो अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल, वर्ग सत्रह के तत्व फिर इसमें इसी में आ जाएंगे पी ब्लॉक के एलिमेंट्स में। तो क्लोरीन फैमिली इसके अंतर्गत आ जाएंगे, ठीक है, पूरा हेलोजन परिवार एक तरह से, ठीक है। तो हेलोजन पता है ना, हेलोजन बताया था इलेवेंथ, तो पूरी हेलोजन फैमिली यहाँ पर पढ़ेंगे, ठीक है।
हाइड्रोजन क्लोराइड, हेलोजनों के ऑक्सी अम्ल, अंतरा हेलोजन यौगिक और वर्ग अठारह के तत्व, ठीक है। और वर्ग अठारह के तत्वों में क्या, इनर्ट गैसेज, अक्रिय गैसेज हम पढ़ेंगे वर्ग अठारह के तत्वों में, ठीक है। नेक्स्ट है डी एवं एफ ब्लॉक के तत्व। अब नेक्स्ट हमारे पास रहेगा डी और एफ ब्लॉक के तत्व हम यहाँ पर पढ़ेंगे। सबसे पहली बात इनकी जो पीरियोडिक टेबल में स्थिति है वो डिस्कस करेंगे। डी ब्लॉक तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालना, मैंने आप लोगों को इलेवेंथ में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालना सिखाया है, डी ब्लॉक के तत्वों का भी करवाया है कुछ, है ना। तो ये पढ़ेंगे हम डी ब्लॉक तत्वों के सारे तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, संक्रमण तत्वों के सामान्य गुण, संक्रमण तत्व मतलब बताया है डी ब्लॉक के तत्वों को ही हम ट्रांजिशन एलिमेंट्स कहते हैं। संक्रमण तत्वों के कुछ महत्वपूर्ण यौगिक हम यहाँ पर पढ़ेंगे, लेंथेनॉइड्स को डिस्कस करेंगे, एक्टिनॉइड्स को भी डिस्कस करेंगे और साथ में डी एफ ब्लॉक तत्वों के कुछ जो अनुप्रयोग होते हैं, जो हमारे दैनिक जीवन में अनुप्रयोग होते हैं इन तत्वों के, वो हम डिस्कस करेंगे। ये हमारी यूनिट नंबर आठ हो जाएगी। नेक्स्ट जो यूनिट है हमारे पास, ये ये फर्स्ट पेपर का है ये पूरा, और ये लास्ट यूनिट नाइन्थ नंबर की यूनिट है। इसका नाम है उपसह उपसह संयोजन यौगिक या कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, ठीक है। तो इसमें हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड पढ़ेंगे, उपसह संयोजन यौगिकों का बर्नर का सिद्धांत इसमें डिस्कस करेंगे, उपसह संयोजन यौगिकों से संबंधित कुछ प्रमुख परिभाषिक शब्द व उनकी परिभाषाएँ पढ़ेंगे, उपसह संयोजन यौगिकों का नामकरण पढ़ेंगे, उपसह संयोजन यौगिकों में समावयवता और इसके अलावा उपसह संयोजन यौगिकों में आबंधन कैसे बनते हैं वो हम पढ़ेंगे, बॉन्डिंग कैसे होती है, ठीक है। इसके अलावा धातु कार्बोनिलों में आबंधन कैसे होता है और उपसह संयोजन यौगिकों का क्या महत्व होता है और क्या उनके अनुप्रयोग या प्रयोग होते हैं वो हम सारा इसमें डिस्कस करने वाले हैं। तो ये हमारी यूनिट नंबर नाइन हो गई। तो इस तरह से जो हमारा Syllabus है, फर्स्ट पेपर का Syllabus, वो मैंने आप लोगों को पूरा बता दिया कि क्या-क्या हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो वैसे किताब मंगवा लीजिए, ठीक है, नहीं तो मैं शेयर कर दूंगा आपके ग्रुप में ये पीडीएफ, ये Syllabus वाला पीडीएफ भी शेयर कर दूंगा। तो लेकिन आप लोग किताब ज़रूर मंगाएं और केमिस्ट्री की कॉपी अभी से बना लें। तो जो भी मैं आप लोगों को करवाऊंगा, पढ़ाना शुरू करूंगा, तो वहाँ पर आप लोगों को कॉपी में नोट्स ज़रूर बनाते रहना और अभी से पढ़ाई में लग जाओ बेटा, ठीक है। तो thank you. तब शुरू करते हैं हम जल्दी ही नेक्स्ट पहले चैप्टर से, ठीक है, ओके।